जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे YouTube Facebook channel astro आज में। मित्रों, साल 2024 आने वाला है और हिंदू संवत्सर के अनुसार नया संवत्सर 9 अप्रैल 2024 को लागू होगा और राजा इस बार मंगल बन रहे हैं, मंत्री इस बार शनिदेव बन रहे हैं और जो संवत है वो संवत काल युक्त नाम का संवत है। तो राजा मंगल, मंत्री इसके साथ में शनि और जो संवत है उसका नाम कालयुक्त, क्या इसका फल रहेगा इस कार्यक्रम में हम डिटेल में चर्चा करेंगे। जय माता दी। जैसा कि आप जानते हैं, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, मैंने पीएचडी की है, मैं डॉक्टर भी हूँ, ज्योतिष महर्षि भी हूँ। चलिए अब बात करते हैं मिथुन राशि के लिए साल 2024 कैसा रहने वाला है। पहले वर्षेश कुंडली देख लेते हैं मिथुन राशि की। तो इसमें तीन बड़ी राजयोग बन रहे हैं। पहला तो लाभ भाव में आपके बृहस्पति बैठे हैं, जो हंस योग साल 2024 में बना रहे हैं। सूर्य और मंगल दोनों के दोनों आपके केंद्र में सप्तम भाव में बैठे यश योग और रोचक योग का निर्माण करा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं साल 2024 में मिथुन राशि के चार बड़े काम होने के योग बनते हैं। चाहे आपकी नाम राशि मिथुन है या जन्म राशि मिथुन है, तो कहीं ना कहीं चार बड़े लाभ आपको मिलने के संकेत नजर आ रहे हैं। अब वो चार बड़े लाभ क्या है, ये मोटा मोटा मैं बताना चाहता हूं। पहला, आपका कुछ फाइनेंस की स्थिति इतनी बढ़िया साल 2024 में हो जाने वाली है कि आपके लोन ईएमआई कम हो रही है, यानी आर्थिक ग्रोथ, आर्थिक प्लानिंग, आर्थिक योजना, आर्थिक निवेश आप बेहतर तरीके से साल 2024 में कर रहे हैं, क्योंकि चंद्रमा तृतीय भाव में बैठे हैं, यानी कि आप अपनी बुद्धि से कुछ आर्थिक इन्वेस्टमेंट से या कुछ लोगों की राय से आपका आपको आर्थिक लाभ अच्छा साल 2024 में मिल रहा है, जिससे कि आपका लोन ईएमआई कम होती हुई नजर आ रही है। दूसरी बड़ी घटना के बारे में बात करें तो नए काम के, नई ब्रांच खोलने के, नए जॉब के आपको ऑफर मिलेंगे, नए पार्टनरशिप के आपको ऑफर मिलने वाले हैं, यानी कि दूसरी घटना ये हो रही है। तीसरी घटना के बारे में बात करें तो ये मिथुन राशि वाले उनकी जो कुंवारे हैं, शादी की विघ्न बाधा दूर हो रही है। कहीं ना कहीं देखा जाए तो शादी के आपके योग साल 2024 में बन रहे हैं, साथ ही साथ वाहन भूमि खरीदने के योग बन रहे हैं।
और सरकारी कोई ना कोई आपको लाभ मिलेगा, या तो सरकारी नौकरी मिल जाएगी या सरकार से संबंधित या सरकारी योजना का मिथुन राशि को कोई ना कोई लाभ साल 2024 में मिल रहा है। चौथी घटना के बारे में बात करें तो करियर के अंदर पद प्रमोशन, काम में जबरदस्त वृद्धि, यानी साल 2024 में आप काम से तो कंप्लेंट नहीं करेंगे, काम आपके पास भरपूर रहेगा। अगर नौकरी कर रहे हैं तो नौकरी में आपके पद प्रमोशन, अच्छा मनोवांछित काम आप करने वाले हैं साल 2024 में। अब हम जानते हैं डेट वाइज क्या क्या मिथुन राशि के साथ में होने वाला है, कौन से ग्रह का प्रभाव अच्छा बुरा पड़ेगा, इसके बारे में भी चर्चा कर लेते हैं। तो 1 जनवरी साल 2024 से लेकर और 15 फरवरी 2024 तक आपके ऊपर राहु का प्रभाव रहेगा, यानी साल के शुरुआत से और 15 फरवरी तक राहु के कारण काम में परेशानी होगी, काम कैंसिल होंगे, आपकी कोई वस्तु गुम हो जाएगी, खराब हो जाएगी, चोरी हो जाएगी। आपको लगेगा भाई यूट्यूब में तो लोगों ने बताया कि बहुत अच्छा है, तीन तीन राजयोग बन रहे हैं, लेकिन मेरे को तो साल के शुरुआत में ही नुकसान हो गया। तो आप इतनी जजमेंटल ना हो, थोड़ा धैर्य रखें। 15 फरवरी तक आपके ऊपर राहु चल रहा है तो ये कुछ ना कुछ जरा मरा नुकसान या बड़ा नुकसान आपको करके जाएगा। अगर छोटे में टल गए हैं तो किस्मत वाले हैं आप, यानी 15 फरवरी तक आपको नुकसान होने के पूरे चांसेस हैं। उसके बाद देखा जाए तो 15 फरवरी के बाद से और अप्रैल 2024 तक आपके ऊपर गुरु का प्रभाव होगा। और जैसा मैंने कहा, गुरु आपके लाभ भाव में बैठे हैं, यहां पर बैठे हैं मेष राशि के, तो कहीं ना कहीं हंस योग का निर्माण करा रहे हैं, पद प्रमोशन का योग बनता है, काम में वृद्धि होगी, अच्छा धन लाभ आपका होगा, साथ ही साथ तीर्थ यात्रा के योग, घर के अंदर शादी संतान वाले मांगलिक काम भी होंगे।
जय माता दी।
जय माता दी।
जी, आप गुरु जी से मिले हैं, कैसा अनुभव रहा आपका, आप कुछ बताएं।
हाँ जी, आ, नहीं गुरुजी से मिलके अच्छा लगा और बहुत डिटेल में और खुल के सारी चीज़ें बताते हैं और आ, समझ आई हैं चीज़ें और लग रहा है कि जो उन्होंने उपाय बताए हैं वो करने चाहिए और करके फिर मुझे लग रहा है कि उम्मीद है आगे पूरे भी होंगी चीज़ें।
जी। हम्म, पूर्ण पूरा फायदा होगा जी।
हाँ, पूरा फ़ायदा होगा।
हम्म, और क्या करती हैं आप ऐसे?
हाँ जी। आ, मैं मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट की काउंसिल में काम करती हूँ as a business development manager.
Okay, ठीक है, ठीक है। चलो, बहुत बहुत धन्यवाद। गुरु जी की कृपा बनी रहे और आपके जो काम रुके हैं वो जल्दी से पूर्ण हो, हम यही माता रानी से प्रार्थना करते हैं।
बिल्कुल। हाँ।
जय माता दी।
जय माता दी। Thank you ji.
यानी यहां से अब आपका पीक टाउन शुरू होगा और अप्रैल तक चलेगा। अप्रैल के बाद जून तक देखा जाए, खासकर 18 जून 2024 तक आपके ऊपर शनि का प्रभाव होगा। शनि सच योग बना रहे हैं, तो यहां पर आपका लंबी दूरी की यात्रा का योग बनता है, या फिर आपके विदेश से संबंधित काम सफल होंगे, विदेश यात्रा के आपके योग बनते हैं, काम में आपको सफलता मिलेगी, विद्यार्थी हैं उनको अच्छे अंक प्राप्त होंगे, काम में उनको प्रतियोगिता परीक्षा में अच्छी सफलता मिलेगी। यानी कुल मिला के देखा जाए तो 15 फरवरी के बाद से और और 18 जून 2024 तक आपका पीक टाइम बढ़ता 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 चला जाएगा। उसके बाद आप पे तीसरा कालखंड शुरू होगा, यानी 11 सितंबर 2024 तक आप पे केतु का अंतर शुरू होगा, जो कि 18 जून से लेकर और 11 सितंबर तक रहेगा। इस समय पे आपका बिजली का खर्चा बढ़ जाएगा, वाहन पे आपका खर्चा बढ़ जाएगा, घर में अचानक कलेश परेशानी शुरू हो जाएगी। ये केतु का अंतर आपके लिए खराब है, जो कि 18 जून से शुरू होगा और 11 सितंबर तक रहेगा। तो ये समय थोड़ा सा आपके खर्चों को बढ़ाने वाला होगा, थोड़ा सा आपको मेहनत ज़्यादा करके रिजल्ट मिलेगा और कहीं ना कहीं वाहन का एक्सीडेंट, हल्की चोट भी कुछ लोगों को लग सकती है, कुछ लोगों को जानवर से भय, कुत्ता भी काट सकता है, क्योंकि केतु के प्रभाव में ऐसा होता है। तो 11 सितंबर तक थोड़ा परेशानी में रहेंगे, काम होते हुए रहेंगे, लेकिन खर्चा बढ़ेगा। फिर 11 सितंबर के बाद से लेकर और पूरा का पूरा 31 दिसंबर 2024 तक देखा जाए तो शुक्र का प्रभाव आपके ऊपर आएगा, खासकर 29 से 31 तक, यानी कि शादी के योग आपके बनते हैं, यानी कि जो कुंवारे हैं उनका अचानक कोई रिश्ता आएगा और उनका कुछ ना कुछ सगाई के योग, रोके के योग एकदम से जाता हुआ साल करेगा। यदि आप किसी रिलेशन में पड़ें तो अचानक पार्टनर हाँ बोलेगा और अचानक चटमिंगली पट विवाह का योग भी बनता है। साथ ही साथ आपकी शादी हो गई है, संतान के लिए ललायित है, तो सितंबर से दिसंबर के बीच में आपके संतान के योग भी बनते हैं। करियर के लिए बात करें तो करने करियर के लिए जाता हुआ साल बड़ा टर्निंग पॉइंट वाला होगा, यानी कि बड़ा परिवर्तन होगा, नए जॉब के आपको ऑफर मिलेंगे, मनपसंद जॉब आपको मिलेगी, मनपसंद डेजिग्नेशन आपको जाते हुए साल में प्राप्त होंगे। परिवार के साथ में आप नदी पहाड़ों की धार्मिक जगह की यात्रा भी करने वाले हैं और वाहन खरीदने वाले हैं, ऐसा योग नजर आ रहा है। तो कुल मिला के जाता हुआ साल यानी सितंबर के बाद से दिसंबर तक बहुत अच्छा करियर के लिए, धन के लिए और आपके पर्सनल चीज़ों के लिए रहने वाला है। तो कुल मिला के साल 2024 में दो समय आपके लिए थोड़े खराब है। सबसे पहला जनवरी से लेकर और 15 फरवरी तक का ये समय तो बहुत ज़्यादा खराब है। उसके बाद देखा जाए तो आपका दूसरा आपका केतु का अंतर यानी कि 18 जून से लेकर और 11 सितंबर तक ये दो समय ये 50 परसेंट खराब है और जन एक जनवरी से और 15 फरवरी तक आपके लिए 90 परसेंट खराब है। बाकी पूरा साल आपके लिए लाभकारी रहने वाला है। मित्रों, इस कार्यक्रम में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त। जय माता दी।
जय माता दी वंदना जी। वंदना जी, मैं आपको पूछना चाहूँगा कि आप गुरुजी से तो सालों पहले से जुड़े हैं, तो क्या है आपका अनुभव, आप मुझे कुछ बताइए।
गुरुजी से बहुत सालों से जुड़े हैं और अब ऐसा जुड़े हैं कि ये एक परिवार के ही मेंबर लगते हैं। इनसे इनकी आस, इनका विश्वास, इन यही होप देते हैं, यही राहत दिखाते हैं। जब भी हम परेशान होते हैं हमेशा इन्हीं के पास आते हैं। तो ये सालों साल ऐसा ही चलता रहे। और अभी हम विदेश में सेटल होने का सोच रहे हैं, गुरुजी से ही सारा ज्ञान लिए हैं, तो इनका भी ऐसे ही चलता रहे। ईश्वर ने ज्ञान, सम्मान सब दिया है इनको, उन्हीं के कारण हम आते हैं। और ये विश्वास बना रहे, इनकी ये जो आस लोगों को देते हैं वह बनी रहे, इनकी जो ऑनेस्टी है वो बनी रहे, जिनके जिसकी वजह से लोग इनके पास आएँ और अपना विश्वास कायम रखें। यही कामना है, इनका अच्छा चले और ये दूसरों को भी ऐसे ही राह दिखाएँ। इतने साल हमारे साथ जुड़ने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद है।